नमस्कार parents parents as co-educator program की अगली एक्टिविटी में आप सभी का स्वागत है। आज की एक्टिविटी का नाम है कहानी सुनो। इस एक्टिविटी से आपका बच्चा एक मॉरल लेसन सीखेगा कहानियों के माध्यम से। आज की पहली कहानी है सूरदास के बारे में। सूरदास श्री कृष्ण के बहुत बड़े भक्त थे। वे श्री कृष्ण से इतना प्रेम करते थे कि उनकी भक्ति में उन्होंने एक लाख से भी ज़्यादा गीत भजन लिखे थे। सूरदास जन्म से ही दृष्टिहीन थे। इस कहानी के अनुसार एक बार जब राधा जी उनका पीछा कर रही थी तो सूरदास ने उनकी पायल ले ली। जब राधा जी ने उनसे पायल लौटाने को कहा तो सूरदास ने यह कहते हुए इनकार कर दिया कि वे इस बात की पुष्टि नहीं कर पा रहे हैं कि ये उन्हीं की पायल है, क्योंकि वो तो दृष्टिहीन है। ये सब देखते हुए श्री कृष्ण ने सूरदास जी की दृष्टि उन्हें वापस लौटा दी। सूरदास जी ने आँखें खोलते ही श्री कृष्ण के दर्शन किए और उनसे आग्रह किया कि वह उनकी दृष्टि फिर से ले लें। श्री कृष्ण ने अचंभित होकर उनसे पूछा, ऐसा क्यों? तब सूरदास जी ने उन्हें उत्तर दिया कि उन्होंने स्वयं श्री प्रभु के दर्शन कर लिए हैं, उन्हें इसके अलावा और कुछ देखने की मंशा नहीं है। आज की दूसरी कहानी है अभिमन्यु के बारे में। अभिमन्यु कुरुक्षेत्र युद्ध के सर्वश्रेष्ठ महारथियों में से एक थे। जब अभिमन्यु अपनी माता सुभद्रा की गर्भ में थे, तब उनके पिता उनकी माता को चक्रव्यूह रचना की योजना समझा रहे थे। अभिमन्यु ने यह पूरी योजना माता के गर्भ में ही सीखी, परंतु जैसे ही अर्जुन उन्हें चक्रव्यूह भेद कर बाहर आने की योजना समझा रहे थे, अभिमन्यु की आँख लग गई। जब महाभारत का युद्ध हुआ तो कौरवों ने इस चक्रव्यूह की रचना करी। अभिमन्यु इस चक्रव्यूह को भेद कर उसके मध्य तक पहुँचने में सफल रहे, परंतु उन्हें इसे भेद कर बाहर आने की युक्ति नहीं पता थी। इसलिए वह अपने माता-पिता और अपने परिवार के लिए लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुए। आज की एक्टिविटी यहीं खत्म होती है। अब जाकर आप इस एक्टिविटी को अपने बच्चों के साथ कर सकते हैं और उनसे पूछ सकते हैं कि उन्होंने अभिमन्यु और सूरदास की कहानी से क्या सीखा।
धन्यवाद। अगर आपको कोई भी डाउट या सजेशन हो तो जिस व्हाट्सएप नंबर से आपको ये वीडियो आया है आप उस पर बता सकते हैं, या फिर जो स्क्रीन पर दिख रहा है आप उस व्हाट्सएप नंबर पर भी हमसे बात कर सकते हैं। अगर आपको ये एक्टिविटी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और, और पेरेंट्स के साथ शेयर भी करिए। हमारी YouTube channel Gopali Youth Welfare Society को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।